आज अपनी डेली लाइफ में काम आने वाली छोटी छोटी टिप जान लेते हैं। हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी टिप की तरफ और देखते हैं कुछ डेली लाइफ में यूज़ होने वाले टिप जिससे कि हमारा काम काफ़ी आसान हो जाता है। तो चलिए देर न करते हुए बढ़ते हैं अपनी टिप की तरफ। तो मेरी पहली टिप है कि जब भी हम कॉफ़ी ख़रीद करके लाते हैं और एक बार जब हमने उसे खोल देते हैं और यूज़ करना शुरू कर देते हैं तो आप देखेंगे कि खोल देने के बाद ना ये डलियाँ सी इसमें बन जाती है, बिल्कुल जम सा जाता है ये, और फिर उसके उससे कॉफ़ी बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह ना हो हमारे कॉफ़ी में, इसके लिए आपको लेना है चावल और एक कोई भी टिश्यू पेपर में या न्यूज़ पेपर में इसे डाल करके थोड़ा सा लेना है आपको और इसे अपने कॉफ़ी के डब्बे में आपको रख देना है। आप देखेंगे आपके, आपका कॉफ़ी बिल्कुल जमेगा नहीं और कोई डलियाँ नहीं बनेगी, ख़राब भी नहीं होगा, कोई मॉइस्चर नहीं आएगा। मॉइस्चर आया तो ये चावल सोख लेता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी अगली टिप की तरफ। मेरी अगली टिप है कि कई बार ऐसा होता है ना कि हम चूड़ी लेकर आते हैं, बैंगल लेकर आते हैं और वो कई बार एक दो साइज़ छोटा निकल जाता है या फिर कोई लेकर ही आता है हमारे घर में मैचिंग के लिए, मैचिंग के साथ, तो छोटा निकल जाता है और उसे हम अपने हाथों में नहीं डाल पाते हैं। तो इसके लिए क्या ऐसा करें कि आप थोड़ा सा छोटा अगर हैवी साइज़ तो आप आसानी से उसे अपने हाथों में डाल सकते हैं। तो आप एक पॉलीथीन अपने हाथों में डाल लीजिए इस तरह और डाल करके अब आप अपने बैंगल को डालिए हाथों में। आप देखेंगे ना बहुत ही आसान तरीके से ये आपके हाथों में चला जाएगा। तो ये देखिए बिल्कुल आसान तरीके से, क्योंकि पॉलीथीन के ऊपर ना ये फिसलता है और बहुत आसानी से ये हमारे हाथों में आ जाता है। तो छो-, थोड़ा छोटा भी है तो आप इसे बिल्कुल आसान तरीके से अपने हाथों में डाल सकते हैं। तो अब आपने अगर एक साइज छोटा बैंगल खरीद भी लिया है ना तो ये बिल्कुल वेस्ट नहीं जाएगा, आप इसे यूज़ आराम से कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगली टिप की तरफ। तो मेरी अगली टिप है कि हम, आ, आटा जब रोटी बनाने के लिए गूँथते हैं तो इसे हम सिर्फ सिंपल पानी से गूँथ लेते हैं, लेकिन मैं एक छोटा सा टिप आपके साथ शेयर करूँगी जिससे कि आपका रोटी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा और स्वाद भी काफ़ी अच्छा होगा और आपका रोटी हेल्दी भी होगा। तो क्या टिप है वो, चलिए देखते हैं। तो आप अपने आटे को गूँथने के लिए पानी तो आपको लेना ही है। तो सबसे पहले तो आप ले लीजिए पानी, जितना भी आपको अंदाज़ा है कि हाँ इतने में हमें इतना पानी चाहिए, और इस सिंपल पानी में आपको डाल लेना है आधा कप दूध।
तो आप उसी हिसाब से आधा दूध और आधा पानी कर लीजिए अपने आटे को गूँथने के लिए। नॉर्मल दूध लेना है आपको, आ, कोई ऐसा नहीं है कि ठंडा फ्रिज का लेना है या फिर गर्म लेना है। नॉर्मल दूध ले लीजिए और अपने पानी में मिक्स कर लीजिए। आधा दूध और आधा पानी कर लीजिए अपने आटे को गूँथने के लिए। और अब आप इससे आटा अपना गूँथ लीजिए। आप तो गूँथते वक्त ही देखेंगे ना, काफ़ी आपको सॉफ्ट लगेगा। कलर भी बिल्कुल वाइट सफ़ेद होता है रोटी का। और आप जब रोटी बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद भी बनेगा और फूली फूली भी होगी और काफ़ी टेस्टी भी होगी। टेस्ट के साथ साथ हेल्दी भी काफ़ी होगा। तो I hope आपको मेरी ये सारी टिप पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये टिप थोड़ी सी भी अच्छी लगे, थोड़ी सी भी आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ एक लाइक करें और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करें ताकि उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। तो मिलेंगे फिर अगली बार।